जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल न्यू SARKARI JOBS में। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे जे जो फॉरेस्ट गार्ड की नई भर्ती आ रही है इसकी वैकेंसी की डिटेल्स के बारे में। महिला एंड पुरुष दोनों के लिए जब भर्ती आ रही है फॉरेस्ट गार्ड डिपार्टमेंट की ओर से। एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में अगर हम बात करें तो आपके पास कम से कम दसवीं पास की मार्कशीट होनी चाहिए अगर आप इस भर्ती में अपना Application Form फिल करना चाहते हैं। दसवीं पास के कैंडिडेट्स के लिए जो बहुत ही बड़ी खुशखबरी है फॉरेस्ट गार्ड डिपार्टमेंट की ओर से। ये जो भर्ती आ रही है जो ऑल इंडिया के लिए सीधी भर्ती आ रही है फॉरेस्ट गार्ड डिपार्टमेंट की ओर से। मेल एंड फीमेल दोनों इस भर्ती में अप्लाई कर पाएंगे, चाहे आप इंडिया की किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं, आप इस पे अपना Application Form फिल कर सकते हैं। इन सब चीज़ों के बारे में डिटेल में हम इस वीडियो में बात करेंगे, लेकिन ये बताने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल न्यू SARKARI JOBS को, जॉब्स के रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ये जो फॉरेस्ट गार्ड डिपार्टमेंट की ओर से नई वैकेंसी आ रही है इसकी वैकेंसी की डिटेल्स के बारे में। किस भर्ती में आपको कौन कौन सी पोस्ट्स एंड उस पोस्टर्स के लिए आपको कितनी वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी। तो सबसे पहले तो फॉरेस्ट असिस्टेंट कंजर्वेटर की पोस्ट है जिसमें आपको टोटल आठ वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी। सेकंड नंबर पे फॉरेस्ट रेंजर की पोस्ट है जिसमें आपको टोटल चालीस वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी। इसके बाद प्रोजेक्ट रेंजर की पोस्ट है जिसमें आपको टोटल पंद्रह वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी। और टोटल वैकेंसी की अगर हम बात करें जो फॉरेस्ट गार्ड डिपार्टमेंट की ओर से एडवर्टाइजमेंट की गई है इस भर्ती के लिए, वो की गई है टोटल तिरसठ वैकेंसी। तो ये बात होगी इस भर्ती की वैकेंसी की डिटेल्स के बारे में। इसके बाद हम बात कर लेते हैं मंथली सैलरी के बारे में कि अगर आपका इस भर्ती में सिलेक्शन हो जाता है तो जो मंथली सैलरी आपको दी जाएगी इस जॉब में वो कितनी दी जाएगी। तो जो मंथली सैलरी आपको मिलेगी इस जॉब में वो मिलेगी उनहत्तर हज़ार एक सौ आपको मंथली सैलरी दी जाएगी इस जॉब में अगर आपका इस भर्ती में सिलेक्शन हो जाता है तो। इसके बाद हम बात कर लेते हैं एज लिमिट क्राइटेरिया के बारे में। तो अगर आप फॉरेस्ट असिस्टेंट कंजर्वेटर के पोस्टर्स के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपकी जो एज है वो अट्ठारह से चालीस साल के बीच बीच में होनी चाहिए। वहीं पे कुछ कैंडिडेट्स के लिए जहां पर रिलैक्सेशन भी दी गई है, जैसा कि जो कैंडिडेट एससी या एसटी से बिलोंग करते हैं वो पैंतालीस साल तक इस भर्ती में अप्लाई कर पाएंगे। वहीं जो कैंडिडेट ओबीसी से बिलोंग करते हैं वो तैंतालीस साल तक इस भर्ती में अप्लाई कर पाएंगे। इसके बाद अगर हम बात करें कि अगर आप फॉरेस्ट रेंजर या प्रोजेक्ट रेंजर की पोस्टर्स के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपकी जो एज है वो अट्ठारह से तैंतीस साल के बीच बीच में होनी चाहिए। वहीं पे कुछ कैंडिडेट्स के लिए जहां पे रिलैक्सेशन भी दी गई है, जैसा कि जो कैंडिडेट ओबीसी से बिलोंग करते हैं वो छत्तीस साल तक इस भर्ती में अप्लाई कर पाएंगे। वहीं जो कैंडिडेट एससी या एसटी से बिलोंग करते हैं वो अठतीस साल तक इस भर्ती में अप्लाई कर पाएंगे। तो ये बात होगी एज लिमिट क्राइटेरिया के बारे में। इसके बाद अगर आपने हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जॉब्स के रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। इसके बाद हम बात कर लेते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में। तो अगर आप फॉरेस्ट असिस्टेंट कंजर्वेटर पोस्टर्स या फिर फॉरेस्ट रेंजर या प्रोजेक्ट रेंजर की पोस्टर्स के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके पास कम से कम दसवीं बारहवीं पास या फिर बैचलर डिग्री आपके पास होनी चाहिए। जे एजुकेशन सर्टिफिकेट आपके पास होने चाहिए अगर आप इस भर्ती में अपना Application Form फिल करना चाहते हैं। तो ये बात होगी एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में। और फ्रेंड्स, अगर आपने जो हमारा टेलीग्राम चैनल है वो ज्वाइन नहीं किया हुआ तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने का फायदा आपको ये होगा कि जो भी जॉब की न्यू Notification आएगी उसकी लेटेस्ट अपडेट आपको सबसे पहले इसी चैनल पे मिल जाती है। सो जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए हमारे टेलीग्राम चैनल को, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों, इसके बाद हम बात कर लेते हैं ये जो फॉरेस्ट गार्ड डिपार्टमेंट की ओर से नई भर्ती आ रही है इसके Notification के शॉर्ट में ओवरव्यू के बारे में। तो ये जो भर्ती आ रही है जो फॉरेस्ट गार्ड डिपार्टमेंट की ओर से सीधी भर्ती आ रही है। नेम ऑफ दी पोस्टर्स की अगर हम बात करें तो इस भर्ती में आपको forest assistant conservator, forest ranger and project ranger जैसे सभी पोस्ट्स आपको इस भर्ती में देखने के लिए मिलेगी। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी की अगर हम बात करें जो फॉरेस्ट गार्ड डिपार्टमेंट की ओर से एडवर्टाइजमेंट की गई है वो की गई है टोटल तिरसठ वैकेंसी। इसके बाद अप्लाई मोड जो रहेगा इस भर्ती के लिए वो रहेगा ऑनलाइन। आपके ऑनलाइन Application Form फिल किए जाएंगे, आप अपना ऑनलाइन Application Form फिल कर सकते हैं। जॉब लोकेशन जो रहेगी इस भर्ती के लिए वो रहेगी ऑल ओवर इंडिया, यानी कि भारत में कहीं भी आपकी पोस्टिंग की जा सकती है अगर आपका इस भर्ती में सिलेक्शन हो जाता है तो। इसके बाद हम बात कर लेते हैं कि कौन से कैंडिडेट इस भर्ती में अप्लाई कर पाएंगे। तो ऑल इंडिया के मेल एंड फीमेल कैंडिडेट इस भर्ती में अप्लाई कर पाएंगे। चाहे आप इंडिया की किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं, आप इसमें अपना Application Form फिल कर सकते हैं। एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में अगर हम बात करें तो आपके पास कम से कम दसवीं पास, बारहवीं पास या बैचलर डिग्री, इनमें से आपके पास एजुकेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए अगर आप इस भर्ती में अपना Application Form फिल करना चाहते हैं तो। इसके बाद हम बात कर लेते हैं एज लिमिट क्राइटेरिया के बारे में। तो अगर आप फॉरेस्ट असिस्टेंट कंजर्वेटर की पोस्टेज के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपकी जो एज है वो 18 से 40 साल के बीच बीच में होनी चाहिए। वहीं अगर आप फॉरेस्ट रेंजर या प्रोजेक्ट रेंजर की पोस्टेज के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपकी जो एज है वो 18 से 33 साल के बीच बीच में होनी चाहिए। वहीं पे कुछ कैंडिडेट्स के लिए जहां पे रिलैक्सेशन भी दी गई है, जैसा कि जो कैंडिडेट ओबीसी से बिलोंग करते हैं उनके लिए 3 साल की रिलैक्सेशन दी गई है। वहीं जो कैंडिडेट एससी या एसटी से बिलोंग करते हैं उनके लिए 5 साल की रिलैक्सेशन आपको मिलेगी एज लिमिट में। इसके बाद हम बात कर लेते हैं मंथली सैलरी के बारे में कि अगर आपका इस भर्ती में सिलेक्शन हो जाता है तो मंथली सैलरी आपको कितनी दी जाएगी इस जॉब में। तो जो मंथली सैलरी आपको मिलेगी इस जॉब में वो मिलेगी उनहत्तर हज़ार एक सौ पर मंथ, यानी कि उनहत्तर हज़ार एक सौ आपको मंथली सैलरी दी जाएगी इस जॉब में अगर आपका इस जॉब में सिलेक्शन हो जाता है तो। इसके बाद हम बात कर लेते हैं इस भर्ती को लेकर कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में कि स्टार्टिंग डेट और लास्ट डेट क्या है Application Form को फिल करने के लिए।
तो जो स्टार्टिंग डेट है Application Form को फिल करने के लिए वो स्टार्ट हो चुकी है, यानी कि इसके जो Application Form है वो लगना स्टार्ट हो चुके हैं। और जो लास्ट डेट है Application Form को फिल करने के लिए वो है 9 फरवरी 2022, यानी कि नेक्स्ट मंथ 9 फरवरी तक इसके जो ऑनलाइन Application Form है वो फिल किए जाएंगे। इसके बाद हम बात कर लेते हैं Application Form की फीस के बारे में। तो अगर आप जनरल या ओबीसी से बिलोंग करते हैं, इन कैटेगरी से, तो आपकी जो एप्लीकेशन फीस लगेगी Application Form को फिल करने के लिए वो लगेगी पाँच सौ रुपये। वही अगर आप S C S T candidates हैं तो आपकी जो एप्लीकेशन फीस लगेगी Application Form को फिल करने के लिए वो लगेगी दो सौ पचास रुपये। तो ये बात होगी Application Form की फीस के बारे में। इसके बाद हम बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में, किस भर्ती में जो सिलेक्शन किया जाएगा वो कैसे किया जाएगा एंड किस बेसिस पे किया जाएगा। तो सबसे पहले तो आपका रिटन एग्जाम होगा, उसके बाद आपका फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट किया जाएगा जिसमें आपका हाइट वेट एंड चेस्ट होगा। उसके बाद आपका फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट करवाया जाएगा जिसमें आपका रनिंग टेस्ट होगा। इसके बाद डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन की जाएगी आपकी। इसके बाद आपका डिटेल में मेडिकल एग्जाम किया जाएगा और लास्ट में आपकी एक फाइनल मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी। तो इस तरह से इस भर्ती में कुछ सिलेक्शन किया जाएगा। तो ये बात होगी इस भर्ती के Notification के शॉर्ट में ओवरव्यू के बारे में। तो दोस्तों इसके बाद हम बात कर लेते हैं इस भर्ती में जो आपका physical standard and physical efficiency test करवाया जाएगा उसके बारे में। सबसे पहले हम हाइट क्राइटेरिया के बारे में बात कर लेते हैं। तो जो मेल कैंडिडेट्स के लिए मिनिमम हाइट रखी गई है वो रखी है 163 सेंटीमीटर एंड जो फीमेल कैंडिडेट्स के लिए मिनिमम हाइट रखी गई है वो रखी है 150 सेंटीमीटर। इसके बाद हम बात कर लेते हैं चेस्ट क्राइटेरिया के बारे में जो ओनली मेल कैंडिडेट्स के लिए है। तो जो नॉर्मल चेस्ट होनी चाहिए वो होनी चाहिए मिनिमम 79 सेंटीमीटर एंड जो एक्सपेंडेबल चेस्ट होनी चाहिए वो होनी चाहिए 84 सेंटीमीटर और जो मिनिमम एक्सपेंशन होना चाहिए आपकी चेस्ट में वो होना चाहिए 5 सेंटीमीटर का। तो ये बात होगी चेस्ट क्राइटेरिया के बारे में। इसके बाद हम बात कर लेते हैं फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट जो करवाया जाएगा आपका इस भर्ती में उसके बारे में। तो इसमें आपको 200 मीटर की रनिंग करनी होगी, 800 मीटर की रनिंग करनी होगी। इसके बाद long jump and shot put throw test भी आपका किया जाएगा इस भर्ती में। इसके बाद हम बात कर लेते हैं कि अगर आप एलिजिबल हैं और अप्लाई करना चाहते हैं इस भर्ती में, देन आपके पास कौन-कौन से डॉक्यूमेंट होना सबसे ज़रूरी है। तो सबसे पहले तो आपके पास अपना date of birth proof certificate होना चाहिए जिसमें आपका आधार कार्ड जो कोई मार्कशीट हो सकती है जिसमें आपकी डेट ऑफ बर्थ मेंशन की गई हो। इसके बाद एजुकेशन सर्टिफिकेट में आपके पास कम से कम 10वीं 12वीं पास की मार्कशीट होनी चाहिए। इसके अलावा अगर आपके पास कोई अदर क्वालिफिकेशन या एक्सपीरियंस है वो भी अप्लाई कर सकते हैं Application Form के साथ। इन सभी डॉक्यूमेंट्स के साथ साथ आपके पास अपना आधार कार्ड या फिर पैन कार्ड भी होना चाहिए एज आइडेंटिटी प्रूफ। और अगर आप एस सी एस टी या ओबीसी से बिलोंग करते हैं और रिलैक्सेशन पाना चाहते हैं तो आपके पास अपना कास्ट सर्टिफिकेट भी होना चाहिए एंड 4 पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ भी आपके पास होने चाहिए लाइट कलर बैकग्राउंड में। तो अगर आपके पास ये सभी डॉक्यूमेंट्स हैं तो आप सक्सेसफुली अप्लाई कर सकते हैं इस भर्ती के लिए। इसके बाद हम बात कर लेते हैं कि अगर आप इस भर्ती के बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं, जैसा कि इस भर्ती का ऑफिशियल Notification पाना चाहते हैं, इस भर्ती में ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हैं या फिर हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना चाहते हैं तो इन सभी के लिंक आपको हमारी वेबसाइट पे मिल जाएंगे। वेबसाइट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से आके सब चेकआउट कर सकते हैं इस भर्ती के बारे में। इसके साथ साथ दोस्तों ये जो crpf की ओर से नई भर्ती आ रही है, अगर आपने जे वाली वीडियो नहीं देखी हुई तो आप जे वाली वीडियो भी देख सकते हैं। सैलरी की अगर हम बात करें तो उनहत्तर हज़ार आपको मंथली सैलरी दी जाएगी इस जॉब में, यानी कि काफ़ी अच्छी सैलरी आपको मिलेगी इस जॉब में अगर आपका इस भर्ती में सिलेक्शन हो जाता है तो। एजुकेशन क्वालिफिकेशन में आपके पास कम से कम दसवीं पास की मार्कशीट होनी चाहिए। अगर आप इस भर्ती में अपना Application Form फिल करना चाहते हैं तो ये जो भर्ती आ रही है, जब पूरे भारत के लिए सीधी भर्ती आ रही है crpf की ओर से, मेल एंड फीमेल दोनों इस भर्ती में अप्लाई कर पाएंगे, चाहे आप इंडिया की किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं, आप इस पे अपना Application Form फिल कर पाएंगे। ज़्यादा जानकारी के लिए आप वो वाली वीडियो भी देख सकते हैं, उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।